नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा वशिष्ठ और आप मुझे सुन रहे हैं आपके अपने प्यारे से चैनल जिसका नाम है टैट्स गुरु। सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ में दिल की घंटी जरूर बजा दो to get latest update. पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज करने वाला हूं आप लोग के साथ डिस्कस, और ये जो पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं लेके आया हूं ये होंगे from cognitive development. Cognitive development जो कि संज्ञानात्मक विकास होता है और जिसके अंदर जीन पियाजे ने अपनी थ्योरी को बनाया था। ठीक है, चार स्टेजेस थे इसके अंदर। I hope कि वो थ्योरी आप पढ़ चुके हैं और अगर आपने वो थ्योरी नहीं पढ़ी है तो चैनल पर अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो जिन बच्चों ने तैयारी स्टार्ट नहीं की है वो तैयारी अपनी स्टार्ट कर दें। ctet 2020 की प्रिपरेशन होती है special for child development and pedagogy. Child development and pedagogy के लिए आप टैट्स गुरु को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। ठीक है, और जिन बच्चों ने तैयारी जिनकी हो चुकी है तो वो ये पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करके दिखाएं, डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी। और जिन्होंने तैयारी नहीं स्टार्ट की है तो वो इन वीडियोस को रेगुलर फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो definitely you will get benefit. तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, children actively children actively construct their understanding of the world is a statement attributed to. जो चिल्ड्रन हैं वो अपनी एक समझ को बनाते हैं, एक समझ को विकसित करते हैं, एक्टिवली विकसित करते हैं इस विश्व को या इस वर्ल्ड को समझने के लिए। तो ये जो स्टेटमेंट है बेसिकली किस किसने एट्रीब्यूट की थी और ये जो क्वेश्चन आ चुका है आप देख सकते हैं ctet 2011 के अंदर ये क्वेश्चन आ चुका है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन है पियाजे, पैवलोव, कोहलबर्ग या स्किनर। तो देखो जहां तक बात आती है भाई अंडरस्टैंडिंग की बात आती है, एबिलिटी की बात आती है, तो ये कंस्ट्रक्टिविज्म की बात आती है, तो आपको डेफिनेटली पियाजे पे ही ऑप्शन लगाना है, क्योंकि पियाजे जो है एकमात्र, क्योंकि मैंने आपको बता भी दिया है कि डेफिनेटली जो भी क्वेश्चंस होंगे वो कॉग्निटिव डेवलपमेंट के ऊपर बेस्ड होंगे। तो पियाजे जो हैं उनकी थ्योरी को बड़ा, थोड़ी इनकी बड़ी फेमस थी कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अंदर, संज्ञानात्मक विकास के अंदर। ठीक है, पियाजे, तो पियाजे इसका आंसर है। और दोस्तों मेरे को आप लोगों से चाहिए तीस बटे तीस नंबर, इसका आप टारगेट बना के चलो, बिल्कुल आप गेट कर सकते हो अगर आप डेली इन वीडियो सेशन को फॉलो करते हो। ठीक है, डेफिनेटली अपने नोट्स बनाते हो, अपने हाथों से जो नोट्स बनाते हैं, ठीक है, दूसरों के नोट्स से नहीं पढ़ना है। सेकंड चीज़, second question, gang age period age. जो गैंग एज पीरियड होता है बड़ा फेमस क्वेश्चन है दोस्तों ये, और ये काफ़ी सारे टेट में पूछा गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं तमिलनाडु टेट के अंदर ये पूछा गया है। जो गैंग है, गैंग मतलब ग्रीगेरियसनेस, ग्रीगेरियसनेस मतलब जो स्टूडेंट्स होते हैं बेसिकली वो ग्रुप में रहना पसंद करते हैं।
तो ग्रुप में रहना पसंद करते हैं गैंग एज के अंदर। और बेसिकली कौन सी अवधि के अंदर बच्चा जो है ग्रुप में रहने की कोशिश करता है, वो इन्फेंसी, चाइल्डहुड या फिर एडोलेसेंस, मिडिल एज। देखो बच्चों, आपकी जो जितनी भी अवधि मैंने आपको पढ़ाई हुई है, सबसे पहले होती है इन्फेंसी, इन्फेंसी के बाद चाइल्डहुड, चाइल्डहुड के बाद आपका एडोलेसेंस, ठीक है। मिडिल एज, मिडिल एज के बारे में भूल जाओ, ये कोई सी भी अवधि नहीं होती, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो है चाइल्डहुड। तो जब बच्चा चाइल्डहुड की जो रेंज होती है वो तकरीबन आपकी दो से बारह साल के आसपास होती है, दो से बारह साल के आसपास, क्योंकि चाइल्डहुड की जो स्टेज है वो काफ़ी लंबी स्टेज है, लॉन्गेस्ट स्टेज है। इसके अंदर तीन सब स्टेज होती हैं, तीन सब स्टेज होती हैं, यानी कि अर्ली, मिडिल और लेट चाइल्डहुड। तो बेसिकली जो चाइल्डहुड के अंदर बच्चा जो है गैंग फॉर्मेशन पसंद करेगा। गैंग मतलब दूसरे बच्चों के साथ जो है अपनी फ्रेंडशिप करेगा और उनके साथ रहने की कोशिश करेगा, ठीक है, दूसरे बच्चों के साथ रहने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो ग्रुपिज्म जो है बेसिकली बच्चा बनाना स्टार्ट कर देता है इस अवधि के अंदर, तो इस वजह से इसको गैंग, गैंग एज बोला गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मोस्ट ऑफ the time ये क्वेश्चन जो है पूछा जा चुका है, आप इस क्वेश्चन को नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट, अकॉर्डिंग टू पियाजे, पियाजे के अनुसार during the first stage of development, यानी कि जो पहली स्टेज है डेवलपमेंट में है और बच्चा जो है जीरो से यानी कि बर्थ से टू ईयर के आसपास ये स्टेज होती है, इन्फेंसी स्टेज की बात हो रही है। बच्चा जो है क्या लर्न करता है, क्या अच्छे तरीके से लर्न करता है पहली स्टेज के अंदर, बाय यूजिंग द सेंसेस. आप इस क्वेश्चन को ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि पियाजे के अकॉर्डिंग बच्चा जो है जो लर्न करता है वो किसके द्वारा लर्न करता है। तो देखो बच्चा जो है जी, बच्चे की जो एज है, बच्चे की जो एज है वो जीरो से दो साल के बीच में है, ठीक है। अब आप ध्यान लगा लें कि भाई बच्चा जो है कितना, बच्चे की समझ कितनी है, बच्चे की सोच कितनी है, तो ये सारी चीज़ें, क्योंकि छोटा बच्चा है उसकी सेंसेस, सेंसेस के ज़रिए ही वो सीखता है। मतलब जैसे कि उसका विजन, आ, उसकी जैसे उसकी नोज़, स्मेल, उसका टच फील करना, तो ये सारा जो है बच्चों की सेंस होती है और यही बच्चों की टीचर भी होती हैं जो कि सिखाती हैं बच्चों को। जब बच्चा जो है बेसिकली वो आपका फर्स्ट स्टेज में होगा, यानी कि इन्फेंसी स्टेज में होगा, तो अगर आपसे कोई पूछता है कि बच्चा जो है किन चीज़ों से सीखता है, तो आप कह सकते हैं कि सेंसेस के ज़रिए बच्चे की समझ बढ़ती है। तो सेंसेस इसका आंसर है, बाय यूजिंग द सेंसेस. बाकी जो ऑप्शंस दिए हुए हैं ये जो है, जो जैसे जैसे स्टेज आगे बढ़ती है, जैसे कि चाइल्डहुड, चाइल्डहुड के बाद आपका कुछ विशेषताएं भी आती हैं, हर स्टेजेस के अंदर कुछ विशेषताएं हैं, तो वो सारी की सारी स्टेजेस वहाँ पे यूज़ होती हैं। जैसे एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग आपकी लास्ट स्टेज में यूज़ होगी, ये लास्ट स्टेज में बनेगी। जैसे कि लॉजिकल थिंकिंग और आपका जो कॉन्क्रीट थिंकिंग है वो आपकी सेकंड लास्ट स्टेज में बनती है, यानी कि कॉन्क्रीट ऑपरेशनल में बनती है। तो ये डेफिनेटली आगे की स्टेजेस के बारे में बताया जा रहा है। लेकिन जहाँ तक सेंसेस का सवाल है तो वो बच्चे की डेवलप होती है जीरो से दो साल के बीच में, यानी कि सेंसेस ही बच्चों को सिखाती है, ठीक है।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। विच ऑफ द फॉलोइंग, इनमें से कौन सा is not among the four determinant of intellectual growth stated by Piaget. मतलब आपको एक ऐसा इंटेलेक्चुअल ग्रोथ बतानी है जो कि नहीं है, ठीक है, जो कि नहीं है। ऑप्शन चार हैं आपके पास, यानी कि तीन जो हैं वो इंटेलेक्चुअल ग्रोथ से रिलेटेड होंगे, लेकिन एक ऑप्शन इसमें इंटेलेक्चुअल ग्रोथ का नहीं है, तो वो कौन सा है वो आपको यहाँ पे चूज करना है। देखो एक्सपीरियंस की बात करते हैं, बेसिकली जो एक्सपीरियंस होगा वो आपके इंटेलेक्चुअल से आता है, यानी कि आपका इंटेलेक्चुअल के आपका ब्रेन है, यानी कि इंटरनल, इंटरनल चीज़ है वो। इक्विलिब्रेशन यानी कि एनवायरनमेंट के साथ संतुलन बैठाना, यानी कि अकोमोडेशन और एसिमुलेशन के थ्रू आप इक्विलिब्रेशन को कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं कॉग्निटिव रिलेटेड हैं, और कॉग्निटिव की जहाँ तक बात आ जाती है तो वो आपका ब्रेन से रिलेटेड हो जाता है, ठीक है, तो वो आपका इंटेलेक्चुअल एक एट्रीब्यूट कह सकते हैं। जहाँ तक बात करें ऑप्शन नंबर ए की, तो वो इसका आंसर है, क्योंकि सोशल ट्रांसमिशन उन्होंने बोल दिया। सोशल ट्रांसमिशन का मतलब है कि बच्चा जो है जैसे जैसे बड़ा होगा तो वो दूसरों के साथ घुलने मिलने की कोशिश करेगा, यानी कि फैमिली से जब बच्चा बाहर निकलता है तो बच्चा जो है अपने पीयर ग्रुप में रहने की कोशिश करता है। सबसे पहले क्या अपने दोस्त बनाने की कोशिश करेगा, अपने ही उम्र के दोस्त बनाने की कोशिश करेगा, जिनको बोलते हैं पीयर, पीयर ग्रुप, मतलब अपने हम उम्र दोस्त, ठीक है, मतलब जैसे उनकी एज है उस हिसाब से, तो उसको बोलते हैं सोशल ट्रांसमिशन। बच्चे का सोशल ट्रांसमिशन हो रहा है, और ये जो सोशल ट्रांसमिशन है ये एक एनवायरनमेंट फैक्टर है, इंटेलेक्चुअल फैक्टर नहीं है, ठीक है। Next question, the number of psychologist like Freud, Piaget explain personality development in terms of stages, but only Piaget talked of. मतलब जैसे कि आपके साइकोलॉजिस्ट हो गए, मनोवैज्ञानिक हो गए, जैसे फ्रॉइड हो गए, पियाजे हो गए, इन्होंने पर्सनैलिटी डेवलपमेंट को लेके अपनी स्टेजेस दी हैं, लेकिन केवल पियाजे ने, पियाजे ने बात की है किस चीज़ को लेके, स्पेशली किस चीज़ को लेके। तो देखो आप ऑप्शन नंबर सी पे जा सकते हो, cognitive transformation to explain stages. मतलब पियाजे ने जो है बेसिकली जो बात कही है वो है कॉग्निटिव को लेके, यानी कि जैसे कैसे कैसे बच्चे का कॉग्निटिव ट्रांसफॉर्मेशन होता है, और वो जो कॉग्निटिव ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो स्टेजेस के अंदर होता है। तो मैं आपको याद दिला देता हूँ कौन-कौन सी वो स्टेजेस हैं, क्योंकि बार-बार जो है कॉग्निटिव ट्रांसफॉर्मेशन की बात हो रही है। पहली जो स्टेज है वो इन्फेंसी स्टेज है, सेकंड स्टेज है वो आपकी प्री ऑपरेशनल फॉर, ऑपरेशनल स्टेज है, नेक्स्ट है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज है, और आपकी फोर्थ जो है वो, आ, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज है, ठीक है। तो ये चार स्टेजेस हैं, तो ये चार स्टेजेस आप इनको डेफिनेटली याद करके चलें, आप अपने नोट्स बना लें, क्योंकि ये ऐसा हो ही नहीं सकता कि इन चारों में से एक भी op-, एक भी क्वेश्चन हो सकता है, दो क्वेश्चन आ सकते हैं, एक भी क्वेश्चन ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। आप ये मान के चलें, ठीक है, कि पियाजे की थ्योरी में से कुछ पूछे ही नहीं, हो सकता है दो या तीन पूछ लें। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है, आप जो है कवर करके चलें। अगर आप कवर नहीं करेंगे तो समझ लेना कि आप अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं, ठीक है।
Next, which statement is not true about interest. इनमें से कौन सी जो कथन है, कौन सा जो कथन है वो सत्य नहीं है इंटरेस्ट को लेके। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं आर टी ई टी के अंदर ये आ चुका है, राजस्थान टेट के अंदर। तो कौन सा कथन सत्य नहीं है इंटरेस्ट को लेके? जैसे interest are innate and acquired, बिल्कुल सही है ये कि जो इंटरेस्ट है वो इंटरनल क्वालिटी होती है जिसको एक्वायर भी की जा सकती है। इंटरेस्ट चेंज विद टाइम, बिल्कुल टाइम के साथ वो चेंज होता है। अगला ऑप्शन भी वही आ गया है, ठीक है। Interest are not a reflection of attraction and aversion in behaviour. तो आप देख सकते हैं ये कथन सत्य है, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है कि जो इंट, जो इन, देखो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ एवर्जन क्या है। देखो एवर्जन जो है वो है किसी भी चीज़ को लेके नापसंद करना, मतलब कोई चीज़ पसंद नहीं है तो किसी कारणों की वजह से पसंद नहीं है, जैसे कि विदुषी कि कोई चीज़ बिल्कुल जलन, तो ये एक नेगेटिव वर्ड है एवर्जन। तो आपको पता है कि किसी भी ऑप्शन के अंदर कोई नेगेटिव वर्ड आ जाए तो आपको वैसे भी नहीं लगाना होता है, ठीक है। तो interest are not reflection of attraction and aversion behaviour. Actually में इंटरेस्ट जो है किसी चीज़ को लाइक करना होता है, किसी भी चीज़ को लाइक करना होता है। जैसे सपोज करो कोई चैप्टर आपको पसंद है या फिर कोई सब्जेक्ट आपको पसंद है। मोस्ट ऑफ the time बच्चे जो है बताते हैं कि मेरे को ये सब्जेक्ट पसंद है, मेरे को वो सब्जेक्ट मैं उसे हेट करता हूँ। तो बेसिकली बच्चे का एक इंटरेस्ट डेवलप हो जाता है। तो इंटरेस्ट का मतलब ही किसी चीज़ को पसंद करना होता है और एवर्जन का मतलब होता है किसी चीज़ से दूर हटना, किसी चीज़ को लाइक नहीं करना। तो option number D is the right answer. उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं which of the following is not an example of a concrete concept. तो इनमें से एक ऐसा एग्जाम्पल है जो कि कॉन्क्रीट कॉन्सेप्ट से रिलेट नहीं करता, तो वो कौन सा है? देखो फोर्स नहीं हो सकता, क्योंकि जो फोर्स है, सपोज करो एक बॉक्स रखा हुआ है और एक बॉक्स रखा हुआ है भाई, आप उसको धक्का मार रहे हैं तो डेफिनेटली फोर्स लगा रहे हैं ना, फोर्स लगा रहे हैं तो वो एक्चुअली में कॉन्क्रीट कॉन्सेप्ट हुआ। कॉन्क्रीट का मतलब होता है जो चीज़ हमें दिखाई देती है, जो चीज़ वास्तव में दिखाने से विजुलाइज हो जाती है। चेयर, चेयर एक कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट है आपका कि भाई वो दिखाई देती है, चेयर रखी हुई है, ठीक है भाई। मोशन, अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में होगा तो वो भी दिखाई देगा हमें। मान लो कोई कार चल रही है, मोशन में है, वो गति में है, डेफिनेटली वो दिखाई देती है, बच्चों को विजुलाइज हो जाता है। लेकिन अगर आप बच्चों के सामने एबिलिटी की बात करें तो वो दिखाई नहीं देती। एक्चुअली में एबिलिटी एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है। एबिलिटी क्या है? एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है। देखो दो कॉन्सेप्ट होते हैं, दो प्रकार की थिंकिंग होती है। एक होता है concrete thinking. Concrete thinking based होती है कॉन्क्रीट मटेरियल्स के ऊपर। जितने भी संसार में, इवन जो मोबाइल आप देख रहे हो, लैपटॉप जो आपके पास होता है, पेन जो आपके पास होता है, रजिस्टर, ये सारे कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट हैं। कॉन्क्रीट मतलब जो बेसिकली किसी मटेरियल से बने हुए हो।
चेयर हो गई, जैसे मोशन, फोर्स, एबिलिटी, जिस चीज़ को आप देखो, एबिलिटी अगर मैं आपको कहूँ भाई एबिलिटी को दिखाओ किसी चीज़ से तो आप कैसे दिखाओगे, इसका तो विजुअलाइजेशन करना ही मतलब बहुत ही मुश्किल है। तो छोटे बच्चे को अगर आप एबिलिटी का कॉन्सेप्ट सिखा रहे हो या एबिलिटी के बारे में बात हो रही है तो बच्चा किस तरीके से आप उसको दिखाओगे। अगर मान लो बच्चे ने कह दिया कि सर एबिलिटी होती कैसे है, तो आप कैसे विजुअलाइज करोगे। तो ये है एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, मतलब जिस चीज़ को, यानी कि जैसे कि लव हो गया, जैसे कि फील या कोई भी फियर हो गया, एबिलिटी हो गई, तो ये सारी जो हैं बेसिकली आपकी, ये आपका एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट बात करते हैं the stage in which child begins to think logically, logically about objects and events is known as, मतलब एक ऐसी स्टेज है जहाँ पे चाइल्ड जो है लॉजिकली सोचना स्टार्ट कर देता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है option number D, concrete operational stage के अंदर जो है बेसिकली बच्चा जो है लॉजिकली सोचना स्टार्ट कर देता है। लॉजिकली मतलब जैसे मान लो ए जो है वो बी से बड़ा है और बी जो है सी से बड़ा है, तो ए और सी में क्या रिलेशन होगी, ए और सी में क्या रिलेशन होगी। तो ये चीज़ें जो हैं आप अगर इस तरीके से अगर बच्चे को आप क्वेश्चन दोगे, अगर कोई बच्चा कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज के अंदर चल रहा है तो डेफिनेटली वो एक लॉजिक बना पाएगा, ठीक है। तो लॉजिक उसके दिमाग में आएगा, कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज के अंदर लॉजिक आपका जो है बेसिकली कंस्ट्रक्ट होता है। उसके बाद बात करते हैं विच ऑफ द प्लेस, इनमें से कौन सा place where the child's cognitive development is defined in the best way, मतलब कौन सा प्लेस ऐसा है जहाँ पे चाइल्ड का कॉग्निटिव डेवलपमेंट अच्छे तरीके से डिफाइंड होता है। देखो चाइल्ड की बात हो रही है, अब चाइल्ड की बात हो रही है तो बेसिकली, अब चाइल्ड की बात हो रही है तो बेसिकली स्कूल से हम उसको रिलेट करेंगे, ठीक है। और वैसे भी चाइल्ड के कॉग्निटिव डेवलपमेंट से बात हो रही है तो स्कूल या फिर क्लासरूम एनवायरनमेंट से हम उसको जो है बेसिकली रिलेट करके देखेंगे। तो स्कूल एंड क्लासरूम एनवायरनमेंट इसका जो है वो राइट आंसर है, ठीक है, ध्यान रखना। प्लेग्राउंड के अंदर कभी भी कॉग्निटिव डेवलपमेंट नहीं होता, ऑडिटोरियम के अंदर भी कभी भी कॉग्निटिव डेवलपमेंट नहीं होगा और होम के अंदर भी नहीं होता। सिर्फ जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है ज़्यादा से ज़्यादा वो स्कूल के अंदर होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं ड्यूरिंग सिक्स टू टेन ईयर्स, मतलब छः से दस साल के बीच में चिल्ड्रन स्टार्ट टेकिंग इंटरेस्ट, मतलब जो चिल्ड्रन है वो इंटरेस्ट लेना स्टार्ट कर देता है। तो किस चीज़ में लेना स्टार्ट करता है, क्वेश्चन आ चुका है आर टी ई टी के अंदर, रिलीजन, ह्यूमन बॉडी, स्कूल या फिर सेक्स। देखो छः से दस साल का बच्चा ज़्यादा बड़ा नहीं होता, मैच्योरिटी भी उसकी इतनी डेवलप नहीं होती कि आप उसको सेक्स के लिए बोल दें या रिलीजन के लिए बोल दें, ठीक है। तो बेसिकली उसका जो इंटरेस्ट है वो है सेक्स। यहाँ पे बेसिकली आपका मेल और फीमेल को लेके बात हो रही है, ठीक है, कि मेल सेक्स है या फीमेल सेक्स, आपका फीमेल सेक्स है।
तो बेसिकली देखो मैंने आपको बताया चिल्ड्रन की बात हो रही है तो स्कूल का इंपॉर्टेंस ज़्यादा बढ़ जाता है, तो इसमें जो आंसर है वो स्कूल लगेगा, ठीक है। स्कूल के अंदर बेसिकली बच्चा जो है जाना स्टार्ट कर देता है। आपने स्टार्टिंग में देखा होगा बच्चा जब छोटा होता है तो वो स्कूल जाने में रोता है। बच्चा जब छोटा होता है, आप देखो जब बच्चे को आप प्री स्कूल में भेजते हो या फिर बच्चे को आप जो है प्राइमरी स्कूल में भेजते हो तो बेसिकली बच्चा जो है रोना स्टार्ट कर देता है कि भाई मैं स्कूल नहीं जाऊंगा आज, मेरे को मैडम मारती है, मेरे को सर मारते हैं, धमकाते हैं, वो इस तरीके से बहाने बनाता है, ठीक है। और कि, कोई ना कोई चीज़ आप देते हो, जैसे बेटा चलो आज टॉफ़ी दे दूंगा आप स्कूल चले जाओ, तो वो टॉफ़ी लेकर स्कूल जाएगा। लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होना स्टार्ट हो जाता है धीरे धीरे, मतलब छः से दस साल के बीच में, तो स्कूल के अंदर वो जाना स्टार्ट कर देता है, क्योंकि वहाँ वो फिर गैंग एज उसको फॉर्मेशन करनी है, ठीक है, क्योंकि वो गैंग एज में चल रहा है तो गैंग उसको फॉर्म, फॉर्म करनी है। Next question, question number twelfth, for primarily school children, ऐसे बच्चे जो प्राइमरी स्कूल में पढ़ते हैं, which of the following is better, इनमें से कौन सी चीज़ बेटर है? Video simulation, demonstration, hands on experience या ऑल ऑफ these. देखो जो प्राइमरी स्कूल के अंदर बच्चा जाता है तो बेसिकली वीडियो सिमुलेशन आप उसको करके क्या करोगे, क्योंकि बच्चा छोटा है, बच्चा समझ नहीं पाएगा जो चीज़ें आप उसको वीडियो में दिखाओगे। डेमोन्स्ट्रेशन से भी बच्चा समझ नहीं पाएगा क्योंकि बच्चा अभी भी छोटा है, सारी चीज़ ही यहाँ पे, क्योंकि प्राइमरी उसने बोल दिया। अब प्राइमरी को आप अपने मन में सोचो कि प्राइमरी स्कूल में जो बच्चे जाते हैं वो कितने बड़े होते हैं, तो एक्चुअली में they are big enough कि जो इन चीज़ों को समझ पाए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है hands on experience. Hands on experience का मतलब यहाँ पे एक्टिविटी से है कि आप जो है basically different activity, different types की एक्टिविटी बच्चों को करके दिखाओगे। देखो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस का मतलब है कि बच्चे को केवल किताबी भाषा हमें नहीं बतानी है, किताबी भाषा के अलावा भी बच्चे को अगर ज्ञान मिले, एक्टिविटी के जरिए मिले, तो वो काफ़ी अच्छा है। तो वो होता है हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस कि केवल जैसे वो ज्ञान तो किताबों में लिखा ही हुआ है, ठीक है, तो लेकिन किताब के जरिए नहीं बताना है आपको, कोई एक्टिविटी करा दी, कोई पजल या कोई फन एक्टिविटी आपने करवा दी, तो वो उसमें बच्चे जो है ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number thirteen, four distinct stage of children's intellectual development were identify. मतलब जो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट की जो स्टेज है वो किसके द्वारा you know identify की गई थी? तो सिंपल सी बात है, पियाजे के द्वारा की गई थी। बल्कि जो कोहलबर्ग है तो वो तो मॉरल डेवलपमेंट के अंदर फेमस है, मॉरल डेवलपमेंट के अंदर फेमस है। स्किनर आपके जो है बिहेवियरिस्ट है, एरिक्सन की भी आपकी जो है स्टेजेस है, लेकिन वो डेवलपमेंटल स्टेजेस है, ठीक है। तो पियाजे इसमें राइट आंसर है क्योंकि इन्होंने बोल दिया है फोर, पियाजे की भी स्टेज के अंदर चार स्टेजेस हैं, पियाजे की थ्योरी के अंदर चार स्टेजेस हैं।
उसके बाद emotional adjustment of student is effective in, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डिसिप्लिन, कि बच्चे का अगर इमोशनल एडजस्टमेंट, इमोशन उसके एडजस्ट करोगे तो ये काफ़ी प्रभावित होता है उसके डिसिप्लिन के अंदर, ठीक है, उस बच्चे के डिसिप्लिन को प्रभावित करता है। क्योंकि देखो अगर एक बच्चा है आपके सामने बैठा है तो वो बच्चा जो है वो आपसे इतना नहीं, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि बच्चे को डराना होता है, डराना सही है साइकोलॉजी के अंदर या फिर स्कूल के अंदर नहीं, लेकिन अगर थोड़ा सा बच्चे को लगा कि भाई ये टीचर में दम नहीं है, टीचर कुछ करा नहीं सकता, तो बच्चे का डर ख़त्म हो जाता है। और बच्चे का जब डर ख़त्म हो जाता है तो डिसिप्लिन नहीं आता है। तो देखो बच्चे का सबसे पहले तो थोड़ा सा आपको, मैं मार के नहीं बोल रहा हूँ कि बच्चों को मारना है, लेकिन थोड़ा सा आपको बच्चे को मोटिवेट करना है, हल्का सा थोड़ा सा मतलब कहना है तेज़ आवाज़ में कि भाई इस तरीके से कर लो ये चीज़ें, तो बच्चा जो है डिसिप्लिन में रहने की कोशिश करेगा, ठीक है। बच्चा समझेगा कि भाई हाँ ये मेरे सर हैं, ठीक है। Discipline is the right answer. उसके बाद बात करते हैं आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, बिल्कुल अंत क्वेश्चन, अंत का क्वेश्चन है ये। Vygotsky proposed child development is, Vygotsky ने प्रपोज किया था चाइल्ड डेवलपमेंट के अंदर बेसिकली कौन से कॉन्सेप्ट पे इन्होंने अपनी थ्योरी दी थी, तो सभी जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है वाइगोत्स्की। देखो पियाजे की जो थ्योरी थी वो कॉग्निटिव डेवलपमेंट को लेके थी, वाइगोत्स्की की जो थ्योरी थी एक्चुअली में कॉग्निटिव डेवलपमेंट को लेकर ही थी, लेकिन वो किसके जरिए होता है तो वो चीज़ें यहाँ पे आपको देखनी है। जब भी वाइगोत्स्की की बात हो तो आप सिर्फ सोशल इंटरेक्शन को ही प्रेफरेंस दें, social interaction is the best, ठीक है, in the context of Vygotsky. तो B option is the right option, ठीक है कि। और आगे आगे हम पढ़ेंगे भी, मेरे चैनल पर अवेलेबल है वाइगोत्स्की की थ्योरी, आप देख लेना। इनफैक्ट दो दो तीन तीन सेशन मैंने लिए हुए हैं वाइगोत्स्की के ऊपर। तो ये थे दोस्तों आज के टोटल 15 क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर किसी भी क्वेश्चन में आपका कोई डाउट है तो वो आप जो है कमेंट कर सकते हैं, आप पूछ सकते हैं अपने डाउट, आपके डाउट को क्लियर किया जाएगा। साथ में अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको थोड़ा सा भी बेनिफिट हुआ है कि भाई हाँ सर अच्छे समझाते हैं तो डेफिनेटली आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि जब जब वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी, जिसके थ्रू आप वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों तीस बटे तीस नंबर का टारगेट बना के चलें, ये टारगेट हमने सेट किया हुआ है, ठीक है। मेरे चैनल पर जितने भी सब्सक्राइबर हैं वो सारे इस बात को ध्यान से सुन लें। तो अगर आप सीडीपी पढ़ना चाहते हो तो टेट्स गुरु इज़ बेटर, ठीक है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए कॉन्सेप्ट या नए क्वेश्चंस के साथ। Thank you very much.